Hello aspirants, I welcome you all back into my channel ACE Exam. और आज जो हम टॉपिक कवर कर रहे हैं वो कर रहे हैं Dams and reservoir के ऊपर। सो, अगर आपको Dams के डेफिनेशन मालूम होगी तो बेसिकली जब एक रिवर होती है वो फ्लो करती है तो उसके ऊपर हम एक स्टॉपेज काइंड ऑफ थिंग बना देते हैं। वो किसी भी रीजंस की वजह से हो सकता है, मे बी कि हम वहाँ पे पानी स्टोर करना चाह रहे हैं फॉर द इरिगेशन पर्पस, या फिर हम उसको कंट्रोल, उसका फ्लो कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। अ, कोई भी रीज़न हो सकता है, मे बी हम उसको डाइवर्ज भी कर दें टू द अदर एरिया जहाँ पे पानी की कमी होती हो। तो ऐसे जगह, ऐसी स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं Dams. तो इंडिया के कुछ इम्पोर्टेंट Dams के बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। So let's get started with J and K. And J and K में कौन सा, कौन से डैम है, तो ये है बगलीहार डैम जो कि कौन से रिवर पे है, तो ये है रिवर चेनाब पे, राइट। उरी रिवर जो है वो किस पे है, तो वो है झेलम पर। Then we have Cholal dam and Salal dam. Salal dam किस पे है, तो ये अगेन झेलम पे आपको देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास पंजाब। पंजाब में है हमारे पास Nangal, then we have Dhamsal, Siswan and Ranjit Sagar. जो नांगल है हमारे पास, जो नांगल है हमारे पास वो किस रिवर पे है, तो वो है सतलुज के ऊपर। और रंजीत सागर जो है वो किस पे है, अ, अ, अपना रवि रिवर पे। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हमारे पास आ जाता है, अ, नेक्स्ट है हमारे पास, अ, राजस्थान। एंड राजस्थान में आ जाता है हमारे पास, अ, बिला बीसलपुर। देन हमारे पास है व्हाट, जवाहर सागर। एंड अगर हम बात करें नेक्स्ट तो ये है जवई, माही बजाज एंड राणा प्रताप। ये सारे सागर है। बिलासपुर किस पे, बीसलपुर किस पे है, तो ये है बनास रिवर पे। जवाहर सागर है हमारा चंबल रिवर पे एंड माही बजाज है हमारा माही रिवर पे। बनास चंबल के, अ, ट्रिब्यूटरी है, चंबल यमुना की ट्रिब्यूटरी है। माही रिवर जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार कट करती है, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारे पास गुजरात। एंड गुजरात की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आता है हमारे पास Dantiwada, Sardar Sarovar, Kandhana and Kamleshwar and Ukai dam. Dantiwada किस रिवर पे है? तो ये अगेन बनास रिवर पे है। सरदार सरोवर डैम है हमारा रिवर नर्मदा के ऊपर। एंड यहीं पे हमारे पास स्टैचू ऑफ लिबर्टी भी आपको देखने को मिलेगी। स्टैचू ऑफ यूनिटी ये किसकी स्टैचू है? तो ये वल्लभ भाई पटेल की स्टैचू है, जो कि हमारे इंडिया के फर्स्ट डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बने थे। He was also home minister of India and अगर हम बात करें तो इनको आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। Then we have Kandhana, जो कि कौन से रिवर पे है? तो ये माही रिवर पे है। कमलेश्वर किस पे है? अगर हम बात करें कि ये dam basically Gir national park के अंदर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। एंड उकाई डैम किस पे है? तो ये ताप्ती रिवर के ऊपर आपको देखने को मिलेगी। महाराष्ट्र में आपके पास है Koyna dam, Bhatsa dam, Jaya Jayakwadi dam, तोल Toladhor dam, Ujjani dam and Warna dam, ठीक है। कोयना डैम कोयना रिवर पे ही है। जयाकवाड़ी डैम जो है वो हमारा गोदावरी रिवर पे है। गोदावरी रिवर कहाँ से निकलती है? तो ये नासिक में जो त्र्यंबकेश्वर है वहाँ से निकलती है। तोल तोतला दो किससे कहाँ पे है? तो ये पेंच नदी पे है। एंड अगर हम बात करें उज्जैनी तो ये भीमा नदी पे है। एंड अगर हम बात करें वरना तो वरना क्या कौन सी रिवर पे है? तो ये वरना रिवर पे ही है। भीमा किसकी ट्रिब्यूटरी है? तो ये कृष्णा रिवर की ट्रिब्यूटरी है। कृष्णा रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होती है? तो वो होती है महाबलेश्वर से। नेक्स्ट हमारे पास कर्नाटका। एंड कर्नाटका में है हमारे पास अलमाटी, भद्रा, हेमवती, हिदकल, लोकिया, लिव लिंगवन नामकी, मालप्रभा, सूपा एंड तुंगभद्रा। अलमाटी डैम किस पे बना है? तो ये कृष्णा रिवर पे बना है। Bhadra is on Bhadra river, Hemavati Hemavati river पे बना है। हिदकल है हमारा घाट प्रभा पे, घाट प्रभा। एंड ये कौन सी रिवर पे है? तो ये अगेन कृष्णा रिवर पे आपको देखने को मिलेगा। लिंगमा नक्की किस पे है? तो ये श्रवास्ती श्रावती रिवर पे है। एंड यही एक इंडिया का सबसे ऊंचा वाटरफॉल भी बनाती है। Then we have Malaprabha, Supa and Tungabhadra. Tungabhadra Tungabhadra river पे ही है।
केरला में है हमारे पास इडुकी, चिराथोनी, इडमलयार, कक्की, मलमफूजा, परम बिकुलम एंड नैयर। तो इडुकी डैम हमारे बेसिकली डबल कर्वेचर डैम है। यहाँ लिख देती हूँ double curvature dam dam. And अगर हम इडमलयार की बात करें तो ये पेरियार रिवर पे आपको देखने को मिल जाएगा। कक्की कक्की रिवर पे है, मालफूजा मालफूजा रिवर पे है। ये सारे जो dams हैं वो उन्हीं की रिवर्स पे आपको देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट है हमारे पास तेल, तमिलनाडु। एंड तमिलनाडु की अगर हम बात करें तो यहाँ पे है हमारे पास कलनई, जो कि ओल्डेस्ट डैम है इंडिया का, ऑफ इंडिया। एंड ये कौन सी रिवर पे है? तो ये रिवर कावेरी के ऊपर आपको देखने को मिलता है। ये तंजौर डिस्ट्रिक्ट में है, तंजौर डिस्ट्रिक्ट। एंड इसको बनाया किसने था? तो ये किंग करी कलन ने बनाया था, जो कि चोला डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं between the year 100 BC to 100 AD। Then हमारे पास है मेटूर डैम, जो कि अगेन रिवर कावेरी पे है। Aliyar dam, Amravati dam, Bhavani Sagar dam, Sholayar dam and Vaigai dam. Moving forward हमारे पास है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में है हमारा कडालेरू डैम, श्रीशैलम डैम, जो कि है हमारे कौन सी रिवर पे? तो ये कृष्णा रिवर पे आपको देखने को मिल जाएगी। Then we have Somasila dam, Velgi dam, Jalaputtu and Pallavaram dam. यहीं पे आप एक और ऐड कर लीजिए जो कि है नागार्जुना डैम, जुना डैम, जो कि किस पे है? तो ये रिवर कृष्णा पे आपको देखने को मिल जाएगा। एंड ये 1967 में बना था for the purpose of irrigation and power generation, right. Next जो है हमारे पास वो है उड़ीसा में। तो यहाँ पे है हमारे पास Mandira dam, Moran dam, Padghoda dam and ring Rengali dam, Hirakud dam, Indravati and Kapoor. ठीक है, अगर हम इसकी बात करें हीराकुंड की तो ये कौन से रिवर पे है? तो ये महानदी रिवर पे आपको देखने को मिलेगा। एंड ये लॉन्गेस्ट डैम है इंडिया का, longest dam. And along with that ये लॉन्गेस्ट अर्दन डैम भी है इन वर्ल्ड का, अर्दन डैम ऑफ वर्ल्ड। इसकी लेंथ कितनी है? तो ये है 25.79 किलोमीटर्स एंड ये बना कब था? तो ये बना था 1953 में। Moving forward we have is Chhattisgarh में है हमारे पास गंगरेल, कोटाघाट, मिनीमाटा एंड दुधवा। मिनीमाटा कौन सी रिवर पे? ये हसदोई रिवर पे है। गंगरेल है हमारा महानदी रिवर पे एंड दुधवा है हमारा अगेन महानदी रिवर पे। यहाँ पे है हमारे पास आ, कौन सा? तो ये है आ, कोनार, मैथुन एंड पंचेत एंड तेनुघाट। झारखंड की अगर हम बात करें तो है हमारे पास कोनार, ये सेम ही हो गया झारखंड ये दोनों, तो ये आप यहाँ पे देख लीजिएगा। एंड अगर हम बात करें आ, आ, पंचेत और तेनुघाट की, तो ये दोनों हमारे रिवर दामोदर के ऊपर आपको देखने को मिलेंगे। दामोदर रिवर को हम सौरो ऑफ बंगाल के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास अरुणाचल प्रदेश एंड यहाँ पे है हमारे पास दिबांग, सुबनसिरी एंड रंग नदी। ठीक है, तो दिबांग कौन से रिवर पे है? तो ये रिवर दिबांग पे ही है। सुबनसिरी हमारी सुबनसिरी रिवर पे है। दिबांग जो है ना वो अभी अंडर कंस्ट्रक्शन चल रहा है, राइट। एंड अगर हम बात करें कि बिहार की, तो ये है दुर्गावती, चंदन और एक और आप ऐड कर लीजिएगा नागी रिवर, नागी। ठीक है, ये हमारे कहाँ पे है? बिहार में। नेक्स्ट है हमारे पास यूपी एंड यूपी में है हमारा माटा टीला, रिहांद, परिछा एंड राजघाट, गंगा बैराज, दुर्गावती, चंदन। ठीक है, नहीं ये तो हमारे बिहार के हैं तो इनको हटा लीजिएगा। ये है हमारे सारे यूपी के। माता टीला कौन से रिवर पे है? तो ये है बेतवा रिवर पे। रिहांद है हमारा रिहांद रिवर पे, जो कि ला, लार्जेस्ट डैम है हमारा किसका? यूपी का। परिछा हमारा है किस पे? बेतवा रिवर पे, बेतवा। राजघाट जो है वो अगेन बेतवा रिवर पे आपको देखने को मिल जाएगा। और गंगस बैराज कहाँ पे? तो वो गंगा रिवर पे है। उत्तराखंड में है हमारे पास Tehri dam, Lakhwar dam, Koteshwar dam, Tapovan and Vishnugarh.
विष्णुगढ़, ठीक है। एंड अगर हम बात करें टेहरी डैम की तो ये basically highest dam of India है, हाईएस्ट डैम ऑफ इंडिया, जिसकी हाइट कितनी है तो ये है 260 मीटर्स। एंड अगर हम लेंथ की बात करें तो ये है 575 मीटर। कौन से रिवर पे है? ये भागीरथी रिवर पे आपको देखने को मिल जाएगा। लखवा डैम है आपका यमुना रिवर पे, कोटेश्वर डैम है आपका भागीरथी रिवर पे। एंड अगर हम बात करें तपोवन की तो ये है धौली गंगा पे, राइट। नेक्स्ट है हमारे पास हिमाचल प्रदेश, जिसमें है हमारा Bhakra dam, Kamera dam, Maharana Pratap Sagar dam. Bhakra की अगर हम बात करें तो ये रिवर सतलुज पे आपको देखने को मिल जाएगा एंड ये one of the highest, one of the highest gravity dam है इन वर्ल्ड। कमेरा डैम किस पे है तो ये है रावी रिवर पे, महाराणा प्रताप है हमारा ब्यास रिवर पे। अब हमारे पास बस एक स्टेट रह गया है, दैट इज़ हमारा एमपी, जहाँ पे हमारे पास है बंद सागर, जो कि कौन से रिवर पे है तो ये रिवर सोन पर आपको देखने को मिलेगा। इंदिरा सागर आपके कौन से रिवर पे है तो ये रिवर नर्मदा पे आपको देखने को मिल जाएगा एंड ये one of the largest reservoir भी फॉर्म करता है, reservoir. Then we have Gandhi Sagar जो कि चंबल रिवर पर है, बारगी डैम जो कि नर्मदा पर है, ओमकारेश्वर आपको नर्मदा पर देखने को मिलेगा, Tawa dam is on Tawa river and Medikheda है हमारा सिंध रिवर पे, राइट। तो ये था about dams and reservoirs in India. And अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो do like, share and subscribe to my channel. कोई सजेशन हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। हम फिर मिलेंगे इन द नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। थैंक यू एंड जय हिंद।